ना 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 ना। चलो मैं आपको भाग विधि से एक वर्गमूल करना बता देता हूँ, नहीं तो आपके मन में रहेगा नहीं बता रहे हैं। देखिए साथी मेरे, संख्या होती है एक पूर्ण वर्ग, जैसे थोड़ा सा समझ लीजिए, पूर्ण वर्ग संख्या और पूर्ण घन संख्या। हाँ, जैसे पूर्ण वर्ग संख्या वो होती है जैसे अंडर root फोर हो गया, अंडर root नौ हो गया, हाँ, अंडर root मान लो छत्तीस हो गया, तो इनके जो गुणनखंड हम ऐसे करते हैं दो गुणा दो ना, देखते जाना, इनके तीन गुणा तीन, इनके आप करोगे तो इनके गुणनखंड आपको मिलेंगे दो गुणा दो तीन तीन। ये फैक्टर करना सिखा दिया हूँ इसलिए बहुत ज़्यादा इस पर टाइम नहीं दे रहा हूँ, ये मत कहना कि मुझे नहीं आता है, ठीक है, नहीं आता तो इसको देख लेना, समझ लेना अपना। अब एक पेयर बना तो इसमें से एक गिनती बाहर निकलेगी, इसका भी एक पेयर निकला तो एक गिनती बाहर, इसमें से दो के पेयर बन रहे हैं तो एक दो और एक तीन, दोनों का गुणा हो जाएगा छः, यानी ये क्या हो गए इनके सबके वर्गमूल, चार का वर्गमूल दो, नौ का तीन और छत्तीस का छः। इसी तरीके से ऐसी संख्या जो पूर्ण वर्ग नहीं है उसके साथ में होती है बड़ी दिक्कत। देखो जैसे मान लो अंडर root पंद्रह, अब पंद्रह एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, इसका कोई पेयर जोड़ा नहीं बनेगा, तो फिर इसका वर्गमूल ऐसे निकाल पाना आसान नहीं है। अंडर root चार का तो निकाल लिया, अंडर root तीन का क्या करोगे, तीन गुणा एक लिख सकते हो, बहुत ज़्यादा ज़्यादा, इसका भी पेयर नहीं बनेगा, तो ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, इसे आप बोल सकते हो परफेक्ट स्क्वायर नंबर, ये नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर। इसका वर्गमूल कैसे निकालते हैं मैं आपको वही बताने जा रहा हूं, ठीक है। आगे बढ़े, देखो समझो, अंडर root तीन का वर्गमूल कैसे निकालेंगे, अंडर root तीन का वर्गमूल समझना। सबसे पहले ऐसे एक लाइन खींचते हैं ऐसे लंबी सी, ठीक है। फिर क्या करेंगे साथी मेरे, मेरी बात को समझना, तीन है ना तो ऐसे तीन लिखेंगे, अब पॉइंट लगा करके। देखिए अक्सर ऐसे क्वेश्चन में ये पूछा जाता है का वर्गमूल दशमलव के दो अंक तक निकालिए, का वर्गमूल दशमलव के पांच अंक तक निकालिए, क्योंकि इसका वर्गमूल जो है कभी खत्म होता नहीं लास्ट में, ये आप कितने भी अंक तक निकाल सकते हो। जैसे इसका वर्गमूल मान लीजिए अगर आएगा तो कितना आएगा भाई, अगर चार का वर्गमूल दो है और चार से जो बड़ी संख्या नौ उसका तीन है ना, तो इसका वर्गमूल अगर तीन है तो दो और तीन के बीच में आएगा, मान लो टू पॉइंट समथिंग आएगा, ऐसे one five three two one one ऐसे ऐसे डॉट डॉट, ये कभी कटेगा नहीं। तो चाहे तो आप पाँच अंक निकालो, चाहे चार अंक तक निकालो, चाहे दो अंक तक निकालो, तो ये पहले से डिफाइड होता है, ठीक है। तो हम मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं कि इसका वर्गमूल अक्सर दो अंक या तीन अंक तक निकालते हैं।
दशमलव के तीन अंक तक, ठीक है, दशमलव के बाद हम तीन अंक तक इसको ले जाएंगे। सभी मेरी बात से सहमत हैं? सभी को समझ में आ रहा है? कोई तकलीफ ना किसी को, कोई दुख दर्द दिक्कत नहीं ना? अच्छा चल रहा है ना, सब बढ़िया है? चलें, आओ देखो समझो। तो इसमें क्या करोगे साथी मेरे, ऐसे दशमलव के बाद में फिर तीन जोड़ा बनाओगे, दो दो ऐसे जीरो जीरो का, ठीक है, क्योंकि हमें क्या करना, तीन अंक तक निकालना है। ओके, अच्छा किसी भी संख्या में कर सकते हो। अब आप इसमें वन में भाग ले जाओगे, सॉरी तीन में, तो तीन में कितनी बार भाग जाएगा? वैसे तो आप कहोगे कि तीन में भाग जो है तीन का चला जाएगा, लेकिन इस कंडीशन में ऐसा नहीं होता है। इसमें ऐसे किया जाता है, जैसे अगर दो बार ले गए तो ऐसे दो लिखेंगे, नीचे भी लिखेंगे ऊपर भी लिखेंगे, और इनका ऐसे गुणा करते हैं, फिर जो आता है पहली बार जितनी यहाँ ले जाएंगे उतना वहां भी लिखेंगे, वो आंसर ऊपर इकट्ठा होता है, ठीक है। अब इनका गुणा होगा दो दूना चार, यहाँ लिखते हैं ऐसे, ये घटेगा नहीं, ये गड़बड़ हो गया क्योंकि ज़्यादा आ रहा है, है ना, तो इससे कम ले जाएंगे। इससे कम क्या करोगे भैया, इससे कम, इससे कम फिर बाबू जब दो बार नहीं जा रहा तो वन बार ले जाओगे। कितना बार, वन बार ना, तो ऊपर भी वन, यहाँ भी वन, और वन वन जा वन, ठीक है। इनको घटाओ आपस में कितना आएगा, दो। बात समझ में आई? इनको जोड़ लेते हैं, ठीक है। यहाँ गुणा करने के लिए आपको लिखने के लिए दिखाया गया, बाकी इनको आपस में जोड़ते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये कितना आएगा, दो। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना कि यहाँ साइड में थोड़ा जगह छोड़ के लिखना, ये वन को मैं यहाँ सटा के नहीं लिखा, ये दो को भी यहाँ सटा के नहीं लिखेंगे क्योंकि अभी आगे काम लगेगा, दिखाऊंगा, ठीक है। अब इसमें जो भाग जाएगा वो कितनी बार जाएगा जानते हो कैसे? जानते हो नहीं जानते हो? देखो बता रहा हूँ। अगर आपको इसमें वन बार ले जाओगे भाई भाग, तो ये यहाँ वन लिखोगे और यहाँ भी वन लिखोगे, यानी वन बार भाग ले जाने का मतलब है कि इक्कीस आएगा, ठीक है। इनका आपस में ऐसे गुणा करेंगे तो ये इक्कीस आएगा। अब दो के नीचे इक्कीस लिखोगे, घटेगा तो है नहीं, तो नहीं घटेगा तो क्या करोगे, क्या करोगे फिर? देखो बहुत आसान तरीका, नहीं घटेगा तो हम इतना बार ले ही काहे जाएं, हम इनको सब मिटा देते हैं, एक बार फिर से आपको बताते हैं। देखो यहाँ पे आपने दो लिखा था जोड़ के, ठीक है। अब वन बार ले जाने पे नहीं जा रहा है, अब ऊपर से जोड़ा उतारो, पेयर, एक पेयर मैंने उतार लिया, याद रखना, अभी दो पेयर बचे हैं, ठीक है। अब आप अगर पेयर उतार लिए, पेयर दशमलव के उस साइड था तो आप यहाँ दशमलव भी लगा दोगे, ठीक है, याद रखना, जैसे स्टेप बाय स्टेप कर रहा हूँ। अब इक्कीस आया था ना, अभी एक बार ले जाने पे इक्कीस आया था। अब भाई साहब ये दो सौ है, इसके नीचे इक्कीस की क्या औकात, ऊँट के मुंह में जीरा, तो और ज़्यादा ले जाओगे। कितनी बार ले जाओगे, इसको कैसे ट्राई करते हैं, यहाँ पे बीस है ना, आप दो का भाग ट्राई कर लो, बीस में कितनी बार जाएगा?
तो दो का भाग बीस में लगभग दस बार जाएगा तो आप नौ बार ट्राई करो, चलो। तो नौ बार ऐसे ट्राई करेंगे। नाइन नाइन जा, नौ नौ इक्यासी हाफिल आठ, नौ दूना अठारह अठारह दो बीस छः छब्बीस, दो सौ इकसठ। देखिए ज़्यादा हो गया। तो नौ बार ज़्यादा हो जा रहा, दो सौ इकसठ, नौ बार नहीं ले जाएँगे। तो आठ बार ले जाओगे तो मुझे लगता है आठ बार भी ये ज़्यादा हो जाएगा। आठ बार ज़्यादा हो जाएगा। करके देखो, आठ ढाई चौंसठ का चार हाफिल आया छः और आठ दूना सोलह सोलह छः बाईस, ये भी ज़्यादा हो जा रहा है। तो ये सात बार जाएगा। ये तरीका होता है, ऐसे ही लिखते हैं, याद रखना, ठीक है? ये भाग विधि से दो चार छः देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है भैया? तो भाग कितनी बार जाएगा बाबू? सात बार। यहाँ पे सात आपने लिखा, ठीक है। अब वही गिनती यहाँ भी लिखोगे जितनी बार जाएगा, क्योंकि आंसर तो ऊपर निकल रहा है ना। सात बार ले गए तो सात सत्ता उनचास, इनका गुणा होगा आपस में। हाफिल चार, सात दूना चौदह, चार अठारह। इनको घटाओगे आपस में इलेवन आएगा। इनको जोड़ लेंगे, याद रखना, इनको जोड़िए, इधर एक जगह छोड़ के लिखना। तो सात सात चौदह हासिल एक, दो एक तीन। इधर फटा के नहीं लिखना, क्योंकि इधर अभी एक गिनती और लिखना पड़ेगा हल करते समय, ठीक है। चलिए हो गया। अब अगर हम यहाँ भाग एक बार ले जाएं तो ये तीन सौ इकतालीस बनेगा। अब तीन सौ इकतालीस इसके नीचे कोई औकात नहीं, तो क्या करेंगे, नहीं जाएगा फिर भैया, एक और बार ना जाएगा, तो ऊपर से जीरो उतारोगे, एक दूसर का पेयर उतार लीजिए। मैंने एक जोड़ा उतार लिया, दूसर का जोड़ा उतार लिया, अब केवल एक जोड़ा बचा है, क्योंकि हमें आंसर दशमलव के तीन अंक तक ले जाना, बस एक अंक तक मैं पूरा कर चुका हूँ, ठीक है बाबू भैया। चलो तो अब यहाँ पर मैंने जो इकतालीस लिखा था, ये एक एक्स्ट्रा लिखा था, अब ये ग्यारह सौ हो गया। अब लगभग मैं तीन बार जाएगा, मेरा प्रैक्टिस हो गया इसलिए मैं बता रहा हूँ, बाकी आप ट्राई कर सकते हो बार बार, जैसे अभी बताया था। तीन बार ले जाओ, देखो तीन बार सही है क्या, तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, हाफिल एक, तीन त्रिका नौ एक दस, देखो एक हज़ार उनतीस। ये प्रैक्टिस हमारा हो गया, इसलिए मैंने अंदाज लिया तीन बार जाएगा। कुछ लोग कहेंगे कैसे अंदाज लिया, तू चार बार कहना ले गया, चला चार बार दिखा दे, चार बार, चार चौक सोलह, इनका आपस में गुणा हो रहा है, याद रखना, ठीक है। तो ये थ्री फोर्टी फोर है और फोर का मल्टीपल, तो चार चौक सोलह, हाफिल एक, चार चौक सोलह एक सत्रह, हाफिल एक, चार तीन बारह एक तेरह। देखो ज़्यादा होएगा ना, होएगा ज़्यादा, तो चार बार नहीं जाएगा, तीन बार जाएगा। अरे लोग याद कर लेते हैं इसका वर्गमूल one point seven three something, तो चार बार ना जाएगा, फिर तीन बार जाएगा। तो तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, हाफिल एक, तीन त्रिका नौ एक दस। इनको जोड़ लीजिए, नीचे एक जगह छोड़ के लिखना, तो तीन तीन छः चार और ये तीन, इनको घटा लो बाबू भैया। तो ये दस में से नौ गया एक, इसमें सुधार गया था, ये नौ नौ में से दो गया सात। घटाना तो आपको आता है, इसको तो सिखाना नहीं पड़ेगा, नहीं ना, हो गया बस खत्म, इकहत्तर ही आएगा।
अब देखिए ये तीन बार ले गए थे तो तीन हमें ऊपर भी लिखना था, ठीक है, क्योंकि ऊपर ही आंसर आ रहा है। हमने तीन अंक तक ले जाने का डिसाइड किया था, तो ऊपर से अभी एक पेयर और उतारेंगे यहाँ, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत ना। चलो फटाफट इसको लिख लो, चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो भैया। चलो बाबू, और छोटा कर दिया थोड़ा जगह बनाने के लिए। आइए अब क्या करेंगे, अब अगर इसमें हम भाग एक बार ले जाएंगे साथी मेरे तो कितना आएगा पता है आपको? एक बार अगर ले जाओगे तो तीन हज़ार चार सौ इकसठ आएगा, लेकिन ये ज़्यादा है, कई ज़्यादा है। अरे वो इकहत्तर सौ है, ये तीन हज़ार आएगा तो ज़्यादा नहीं है। दो बार ट्राई कर लेते हैं, तो दो बार ट्राई करने में क्या हर्ज है, दो दूना चार और दो छंग बारह, हासिल एक, दो चौक आठ एक नौ और दो तिहाई छः। देखो उनहत्तर सौ चौबीस आया, बहुत सटीक बैठा है। अब इनको चाहे घटाओ या जोड़ो, ना घटाओ जोड़ो, आपका आंसर आ गया, लेकिन फाइनल में इज्जत के साथ घटा देते हैं तो अच्छा लगेगा ना, ऐसे ना छोड़ दें। तो ये दो दो चार और ये छः और ये चार और ये तीन, इनको घटा भी लीजिए। दस में से चार गया छः, नौ में से दो गया सात, इसमें से कुधरवा गया था, ये दस में से नौ गया एक, बस यहीं छोड़ देंगे। ये हुआ आपका भाग विधि से वर्गमूल करना। इतना वजाई करना पड़ता है भाग विधि वाले में, वो गुणनखंड विधिया वाला नहीं है चच्चा। ये फलाने देखा इधर है, इधर देखा, तू कहाँ देखा था? जैसे नौ का वर्गमूल हमने कहा तो हमने तीन गुणा तीन लिखा, आईफेल लिखा, एक ही जोड़ा बनाया और फिर ये तीन आंसर आ गया। देखो जब जोड़ा बनता है तब आसान है, जिनको जोड़ा नहीं बनता उनसे पूछो उनकी ज़िंदगी कितनी मुश्किल है। जिनका बना हमें गरिया रहे हैं, हाँ मेरा ही कौन जन्नत मिल गई है ना। चलो देखो मेरा मतलब समझे, मैथ की भाषा में समझिए, छोड़िए उसको, कि ऐसे नंबर जिनका फैक्टर करने के बाद सेम डिजिट के ऐसे जोड़े बन जाते हैं, उनका वर्गमूल गुणनखंड विधि से ऐसे आसानी से निकल जाता है, ऐसे चुटकी में, हाँ चुटकी बजाने में निकल जाता है। और जिनका ऐसे पेयर नहीं बनता समान नंबर का, जैसे तीन हो गया, पंद्रह हो गया, सत्रह हो गया, इक्कीस हो गया, ऐसे बहुत सारे नंबर मिलेंगे, तो उनका चुटकी बजाने से नहीं है, ताली बजाने से भी नहीं निकलता है, इतना करना पड़ता है, ठीक है। अगर इसके बारे में आपको और ज़्यादा जानना है कि भाग विधि से वर्गमूल कैसे करते हैं, तो आपको जो अभी नंबर दिखाए थे उस पर आप मैसेज करिएगा, हम आपको व्हाट्सएप पे अलग से वीडियो भेज देंगे, खूब विस्तारित वाला, ठीक है, समझ गए।